सो हेलो माई डियर फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सो बाई होब कि आप सो बच्छा होंगे राफ सभी को अपना इस चैनल अखले स्राजबुलोक्स पर पुना स्वागत करता हूँ तो चली फ्रेंड्स हम आ चुके हैं पुना एक बार अपना छेत्र बल्रामपूर में जो की ओबरी एक गिलेज का नाम है और वहां पर ओबरी पार्क है तो उसी पार्क में आज हम लोग जाने वाले हैं तो बनेरी वीडियो पर वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और आप लोग को कंटिन्यू करते हैं और दिखाते हैं पूरा नाजारा कैसा है तो प्लीच देखें यहां पर तरह तरह का पौधा इस पार्क में लगाया गया है जो कि मैं बहुत सारा पौधा का नाम नहीं जानता हूं और जैसे में दखने को यह मिल रहा है यह पोधा क्या है आप लोग कोमेंट करके जरूर बताएगा सामें से दिखां अंकर इसको यह देखें बहुत ही अच्छा लग रहा है इसको अगर मिलेगा तो मैं घर में ले जाओंगा लेकिन मिलेगा ही नहीं देंगे ही नहीं अगर देंगे तो पूछ के देखेंगे अगर होगा सैद इस पार्क में अर देखने के लिए में परे लिए चलिए यहां का वीडियो को हम और आगे चलते हैं siein we तो फोटा मोटा वीडियो शूट करने के लिए एक नमर का पार्क है तो चलिए फ्रेंड वीडियो को हम बैक केमरा से आप कंटिन्यू करते हैं यहां का चारा तरफ का नाजारा दिखाते हैं ठीक है तो आप लोग मैं यहीं रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक हमारे में हैं तो आप लोग सेर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा हमें सपोर्ट कीजिए ताकि इसी पकार से हम आप सभी के लिए वीडियो नया नया लेकर आते रहें क्योंकि क्या है फ्रेंड की हमारे बल्रापूर छेत्र में बहुत सारे कम ऐसे ब्लोगिंग चैनल है और मेरे क लेकिन आप लोग को अगर देखे होंगे बल्रापूर छेत्र में कोई और बलोगिंग करता है तो प्लीज कोमेंट करके जरूर बताएगा तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं हम लोग अबरी उद्यान में आ चुके हैं और काफी खुबसूरत यहां पर पार्क बनाया गया है हम लोग कभी नहीं आया थे मैं तो कभी नहीं आया था और यहां पर मेरे को किसी फ्रेंड्स से पता चला कि बहुत काफी अच्छा बनाया गया है तो मैं आज देखने के लि तो बहुत ही अच्छा हमारे छेतर में पार्क बनाया गया है देखने के लिए या तो घुमने के लिए जो भी कहें और काफी खुबसूरत पौधा है तो आप लोग चाहे तो यहां से खईत के भी ले जा सकते हैं या तो सैद बेचते भी होंगे और ऐसे भी देते होंगे सै करें आजका वीडियो इतना ही अब मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले कुछ नया करते हैं अगले नया कुछ पार्क तो नया इस्थान पर लेकर चलेंगे तो चलेंगे आजका क्यों इतना ही जेहन बन देमाते